Antiviral drugs antiviral drugs जो है वो वाइडली अवेलेबल नहीं है क्योंकि वायरस जो है उनकी फ्यू फंक्शंस और स्ट्रक्चर्स होते हैं विद विच ड्रग्स जो है वो इंटरफेयर कर सकते हैं। नेवरदलेस सर्टन ड्रग्स जो है वो अवेलेबल है जो इंटरफेयर करते हैं वायरल रेप्लिकेशन के साथ। एक एग्जांपल जो है वो एजीडोथाइमिडाइन है, जो यूज़ होता है ताकि इंटरप्ट कर सके ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस की रेप्लिकेशन। अदर एग्जांपल जो है वो है एसाइक्लोविर जो यूज़ होता है अगेंस्ट हर्पस वायरसेस के लिए और चिकन पॉक्स वायरसेस के लिए। गैनसिक्लोविर जो यूज़ किया जाता है अगेंस्ट साइटोमेगालो वायरस के और एमेंटाडाइन के लिए, जो प्रिस्क्राइब्ड है अगेंस्ट इन्फ्लुएंजा वायरसेस के लिए। एंड इंटरफेरॉन जो है उसे यूज़ किया जाता है अगेंस्ट रैबीज़ वायरसेस के लिए और सर्टन कैंसर वायरसेस के लिए। एडिशनल पॉइंट्स आप इसमें ऐड करेंगे कि जो जो आ, हमने एंटीबायोटिक्स पढ़े वो इफ़ेक्टिव नहीं है अगेंस्ट किसके, वायरसेस की। एज वायरस जो है वो इंट्रासेलुलर है और अगर एक एजेंट जो है उसे अटैक करना है वायरस को तो उसको क्या करने की ज़रूरत है, उसको क्या करना है कि उसे होस्ट सेल के अंदर जाना पड़ेगा, ठीक, और ताकि वो अटैक कर सके वायरस पे और उसे होस्ट सेल को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाना है। जो ही वो जाएगा होस्ट सेल के अंदर तो फिर वो अटैक कर सकता है इसी वायरल वायरल जो वहाँ पे हो गए प्रेजेंट तो उन पे। और अगर अब क्या होगा, बैक्टीरिया होगा, फंगस होगा या कुछ और होगा तो इसे होस्ट सेल के अंदर से जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो होस्ट सेल के आउटसाइड ही अपना काम कर सकता है। जो और जो इंटरफेरॉन होते हैं ना, उन्हें यूज़ किया जाता है ताकि वायरल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए। और जो इंटरफेरॉन्स हैं वो नेचर में कम ही क्वांटिटी में अवेलेबल है और इनकी जो अवेलेबिलिटी है उसको इंक्रीज़ करा गया है थेरेपेटिक पर्पसेस के लिए भी और एक्सपेरिमेंटल पर्पसेस के लिए भी।